बोलीवूट के चकाचोन से प्रिरित होकर जांसी की नशीली आँखो वाली पूजा सिंग अब हरियानवी फिल्मों में अपनी अद्दाओं के जल्वे दिखा रही हैं। पूजा ने अब तक करीब 40 से ज्यादा हरियानवी और भोजपूरी गानों में अभी नएक किया है। पूजा भी नएकि साथ साथ मॉडलिंग वा सिंगिंग भी कर रही हैं। उनकी मधूर और मीठी अवास का जादू जल्द ही उनके फैंस सुनेंगे। कमसिन, उम्रो और अपनी नशीली आखों से अपने फैंस का दिल जीतने वाली 20 वर्ष ये पूजा सिंग उत्तर प्रदेश के जासी की रहने वाली है। खुबसूरत दिखने वाली सभी नेतरी को बचपन से ही तीवी देखने का बहुत शौंग था। पुजा ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत मातर 16 साल की उम्र से शुरू किया। और आज दो वर्ष बाग ही इनोंने हर्यानवे और बोचपुरी फिल्मों में एक अलग पहचान बना ली। उन्होंने हर्यानवे फिल्मों में एंट्री कर सभी मॉडल्स की खलबली मचाते हुए सब की छुट्टी कर दी। 32 का फीगर रखने वाली सभी नीतरी को खाने में पीज़ा और बर्गर खाना बहुत पचंद है। वो शुटिंग के बाद घर पर सबसे ज्यादा समय अपने परिवार के साथ रहना पसंद करती है। जल्द ही फूजा सिंग अपने दर्शकों को छोटे परदे पर भी नजर आएंगी। उनकी सफलता को देखते हुए कलस चैनल की ओर से उन्हें अपने सीरियल भावी जी घर पर हैं में भी काम का ओफर दिया गया है। जासी कि इस नशीली आखो वाली छोरी को हरियाना की मशूर डांसर सतना चोदरी के ठुमके बहुत पसंद है। और वहें उनकी तरह डांस करना भी पसंद करती हैं। उन्होंने सपना चोदरी के बद्दे डांस का बचाव करते हुए कहा कि गंदा डांस नहीं, गंदी सोच होती है। कलाकार चिर्फ कलाकार होता है, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, इसलिए कलाकार को कलाकार की स्पोर्ट कर दी चाहिए के जैसा डांस भी करना पसंदे मुझे, और मतलब डांस ऐसे करते हैं, गंदा है, यह है, मैं सोचते हूँ काम कोई बुरा नहीं होता है, बट लोगों की नजर ऐसी होती है, कोई गंदा सोचता है, कोई अच्छा सोचता है, बट कलाकार कलाकार की सहायता करता है, अच्छा तो प्लीज दोस्तों ऐसा ना करें किसी का लाकार को बुराई ना करें ना बुराई करने दें किसी को एक सपोर्ट में रहें हरियाना जाई